दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में UP Board Exam 2024 के लिए कक्षा 10 विषय हिंदी का मॉडल प्रश्न पत्र पूरा सॉल्यूशन के साथ लेकर आए हैं। दोस्तों इस बार के बोर्ड परीक्षा में सेम ऐसा ही प्रश्न पत्र आएगा, इसलिए आप वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा, इससे आपको बोर्ड परीक्षा में काफ़ी सहायता मिलेगी। तो चलिए बिना किसी विलंब के हम आरंभ करते हैं। कक्षा 10 विषय कोड है ये 901 हिंदी का और ये संकेतांक है पेपर का, वर्ष 2024, विषय हिंदी, समय 3 घंटे 15 मिनट का और पूर्णांक 70 अंक। निर्देश हैं यहाँ, इन्हें जल्दी जल्दी देख लेते हैं। सभी प्रश्न अनिवार्य है। दूसरा, प्रश्न पत्र 2 खंड अ और ब में विभाजित है। खंड अ में 20 अंक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिसका उत्तर ओएमआर उत्तर पत्रक में देना है। खंड ब में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न हैं, जिसका उत्तर उत्तर पुस्तिका में लिखना है। प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सामने अंकित हैं। तो जैसा कि आपने जान लिया, प्रश्न पत्र 2 खंड में अ और ब, अ में 20 अंक का 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है, इसका उत्तर आपको ओएमआर शीट में गोला बनाकर देना है, जैसा कि आपको पता होगा। तो देखिए पहला प्रश्न क्या पूछता है खंड अ में, अनंत आकाश कृति के रचनाकार हैं। देखिए इस मॉडल प्रश्न में जितने प्रश्न पत्र हैं वह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए एक भी प्रश्न को आपको नहीं छोड़ना है। पहला प्रश्न पूछता है अनंत आकाश कृति के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों यह जयप्रकाश भारती जी की रचना है, अनंत आकाश। दूसरा प्रश्न, शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है? शेखर एक जीवनी दोस्तों यह अज्ञेय द्वारा लिखा गया उपन्यास विधा की रचना है, शेखर एक जीवनी। तीसरा प्रश्न कहता है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना 1936 में हुई थी। प्रश्न चौथा देखिए, अनामदास का पोथा कृति के रचयिता कौन है? अनामदास का पोथा, इस कृति के रचयिता दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। प्रश्न 5, हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक कौन थे? हिंदी प्रदीप इस पत्रिका के संपादक बालकृष्ण भट्ट जी हैं।
अगला प्रश्न कहता है छः नंबर का कि निम्न में से हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। कौन सा हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है? तो दोस्तों प्रिय प्रवास, यह हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। अगर पूछता बस हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन है, तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो है और हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास है। तो यहाँ उत्तर विकल्प ए सही होगा। प्रश्न सात, हेम किरीटनी कृति के रचनाकार कौन है? हेम किरीटनी, हेम तरंगिनी, दोस्तों यह सब रचनाएं माखनलाल चतुर्वेदी जी की है। प्रश्न आठ कहता है चित्राधार काव्य ग्रंथ के रचयिता हैं। चित्राधार, चित्राधार जयशंकर प्रसाद जी की रचना है चित्राधार। नौवां प्रश्न, रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कौन है? रीतिमुक्त काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि घनानंद जी हैं। प्रश्न दस, अनामिका कृति के रचनाकार कौन है? अनामिका, दोस्तों अनामिका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। प्रश्न ग्यारह, रस के कितने अंग होते हैं? तो दोस्तों रस के चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। यह रस के चार अंग होते हैं। प्रश्न बारह, हरिपद कोमल कमल से पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देखिए हरिपद कोमल कमल से, यहाँ पर से सा सम सरिस ऐसा जहाँ वाचक शब्द दिखे वहाँ पर दोस्तों उपमा अलंकार होता है। यहाँ पर हरिपद की तुलना कोमल कमल से की जा रही है, तो ये हो गया आपका उपमा अलंकार। प्रश्न तेरह, रोला किस प्रकार का छंद है? रोला दोस्तों एक सममात्रिक छंद है। इसके प्रत्येक चरणों में बराबर बराबर मात्राएं होती हैं, तो यह सममात्रिक छंद है। प्रश्न चौदह, अनुभव शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? अनुभव, तो दोस्तों अनुभव में आपका अनु उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है। नैतिकता शब्द में कौन सा उपसर्ग, यहाँ उपसर्ग नहीं प्रत्यय रहेगा। नैतिकता शब्द में मिसप्रिंट हुआ है, समझ लीजिएगा कि नैतिकता शब्द में कौन सा प्रत्यय है, तो नैतिकता में आपका ता प्रत्यय है। नैतिक मूल शब्द है और ता प्रत्यय मिलकर हो गया है नैतिकता। सोलह नंबर, धर्माधर्म में कौन सा समास है? धर्माधर्म, इसका जब विग्रह करेंगे तो होगा धर्म और अधर्म, धर्म और अधर्म, तो यहाँ पर हो गया आपका द्वंद्व समास।
कपड़ा का तत्सम रूप होगा, कपड़ा का तत्सम रूप करपट होता है, याद रखिएगा, कपड़ा का तत्सम रूप करपट। अठारह नंबर, पित्राज्ञा में कौन सा संधि है? पित्राज्ञा, तो दोस्तों पित्राज्ञा इसका संधि विच्छेद करेंगे तो होगा पितृधन आज्ञा, पितृधन आज्ञा, तो यहाँ पर आपका यण संधि है पित्राज्ञा में। फलस्य शब्द का विभक्ति एवं वचन है। फलस्य, फलस्य दोस्तों षष्ठी विभक्ति एक वचन है। फलस्य। हसामी धातु का पुरुष एवं वचन होगा, हसामी हसावह हसामह, तो ये हो गया आपका उत्तम पुरुष एक वचन। अब खंड अ समाप्त हुआ। अब वर्णनात्मक प्रश्न खंड ब में है, इसका उत्तर आपको उत्तर पुस्तिका में लिख कर देना है। तो पहला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश है, इस पर आधारित तीन प्रश्न हैं, तीनों प्रश्न दो दो अंक के हैं। इस तरह यह प्रश्न छह अंक का है। तो सबसे पहले हम गद्यांश को पढ़ेंगे, इसके बाद इस पर आधारित प्रश्नों का उत्तर देंगे। तो देखिए, जो तरुण संसार के जीवन संग्राम से दूर हैं, उन्हें संसार का चित्र बड़ा मनमोहक प्रतीत होता है। जो वृद्ध हो गए हैं, जो अपनी बाल्यावस्था और तरुणावस्था से दूर हटाए हैं, उन्हें अपने अतीत काल की स्मृति बड़ी सुखद लगती है। वे अतीत का ही स्वप्न देखते हैं। तरुणों के लिए जैसे भविष्य उज्जवल होता है, वैसे ही वृद्धों के लिए अतीत। वर्तमान से दोनों को असंतोष होता है। तरुण भविष्य को वर्तमान में लाना चाहते हैं और वृद्ध अतीत को खींचकर वर्तमान में देखना चाहते हैं। तरुण क्रांति के समर्थक होते हैं और वृद्ध अतीत गौरव के संरक्षक। इन्हीं दोनों के कारण वर्तमान सदैव क्षुब्ध रहता है और इसी से वर्तमान काल सदैव सुधारों का काल बना रहता है। तो दोस्तों, हमने गद्यांश पढ़ लिया। प्रश्न देखिए, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। अब इसका आपको संदर्भ लिखना है। तो जैसा कि आपको पता होगा, आप पढ़े होंगे तो याद आ गया होगा, यह क्या लिखूं चैप्टर से है। किस चैप्टर से? क्या लिखूं। और लेखक कौन है? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। तो आप इसका उत्तर ऐसे लिखेंगे कि उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम क्या लिखूं है और लेखक का नाम पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हैं। तरुण और वृद्ध दोनों क्या चाहते हैं, दूसरा प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका उत्तर भी आपको यहीं मिल जाएगा। देखिए, तरुण और वृद्ध दोनों क्या चाहते हैं? तरुण भविष्य को वर्तमान में लाना चाहते हैं और वृद्ध अतीत को खींचकर वर्तमान में देखना चाहते हैं। उत्तर मिल गया। अब तीसरा देखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तरुण क्रांति के समर्थक होते हैं और वृद्ध अतीत गौरव के संरक्षक। इन्हीं दोनों के कारण वर्तमान सदैव क्षुब्ध रहता है और इसी से वर्तमान काल सदैव सुधारों का काल बना रहता है। तो हमें इसका व्याख्या करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, आप बस पढ़िएगा रेखांकित अंश को और इसी को थोड़ा चेंज करके आप लिख दीजिएगा, यहाँ से बिल्कुल नंबर नहीं कटेगा। जैसे आप लिखेंगे इसका उत्तर कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि युवा क्रांति के समर्थक पक्षधर होते हैं और वृद्ध अतीत के गौरव के संरक्षक होते हैं। तरुण क्रांति के को लाना चाहते हैं और वृद्ध अतीत को वर्तमान में जीना चाहते हैं, और बस यही कारण है कि इसीलिए वर्तमान काल हमेशा दुखी रहता है और वर्तमान काल हमेशा से सुधारों का काल बना रहता है। ऐसे आप अपनी भाषा शैली में लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सॉरी माफ़ कीजिएगा। अब अगला देखते हैं, अथवा करके है, कुसंग का ज्वर भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले सुदृढ़ बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। देखिए इन दोनों में से कोई एक गद्यांश करना है, लेकिन यह इम्पोर्टेंट है इसलिए मैं आपको दोनों करके बता रहा हूँ। तो दोस्तों इस गद्यांश को पढ़कर आप समझ गए होंगे कि यह मित्रता नामक पाठ से है और लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसका उत्तर लिखेंगे, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम मित्रता और लेखक का नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। दूसरा प्रश्न देखिए, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर रेखांकित अंश है, किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी। तो आप इसी को बस चेंज करके लिख देंगे कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं, यदि कोई युवा पुरुष अगर गलत संगति में पड़ जाता है तो यह गलत संगति वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे रात दिन बुराई के दलदल में गिराती रह जाएगी और एक दिन उसका पतन हो जाएगा। ऐसे लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। कुसंग का ज्वर कैसा होता है, इसका उत्तर भी आपको यहीं मिल जाएगा। आप लिखेंगे कुसंग का ज्वर बहुत भयानक होता है, यह हमारी नीति और सद्वृत्ति का नाश करती है। अगला देखिए, दिए गए पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे पहले इस पद्यांश को हम पढ़ते हैं कि निर्गुण कौन देश को वासी, मधुकर कहीं समझाई सौह दे बुझती सांच नहासी। को है जनक कौन है जननी कौन नारी को दासी, कैसे बरन भेष है कैसो किही रस में अभिलाषी। पावै गो पुनि कियो आपनो जेरे करोगे गासी, सुनत मौन हवे रह्यो बावरे सूर सबे मति नासी। तो दोस्तों यह पद्य है, पद्यांश, और इस पर आधारित तीन प्रश्न है। यह प्रश्न छः अंक का है, प्रत्येक प्रश्न दो दो अंक का है, दो तीन छः अंक। तो सबसे पहले उपर्युक्त पद्यांश के शीर्षक व कवि का नाम लिखिए। तो अभी हमने पढ़ा तो आपको याद आ गया होगा कि यह किस शीर्षक से है, पद्य से, और कवि का नाम क्या है, सूरदास। तो आप इसका लिखेंगे उपयुक्त पद्यांश के शीर्षक का नाम पद्य व कवि का नाम सूरदास जी है। पद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यहाँ देखिए रेखांकित अंश है कि को है जनक कौन है जननी कौन नारी को दासी, कैसे बरन भेष है कैसो की रस में अभिलाषी। तो आप लिखेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में गोपियाँ उद्धव से पूछती, गोपियाँ उद्धव से निराकार ब्रह्म के स्वरूप के विषय में पूछती हैं कि हे उद्धव, तुम्हारे निराकार ब्रह्म के पिता कौन है, उनकी माता कौन है, उनकी स्त्री कौन है, उसकी दासी यानी सेविका कौन है, उनका रंग कैसा है, उनका वेश कैसा है और उन्हें किस रस में रुचि आता है या उन्हें किस रस में आनंद आता है। बस हो गया रेखांकित अंश की व्याख्या। अब गोपियों की बातें सुनकर उद्धव की क्या दशा हुई, देखिए। सुनत मौन हवे रह्यो बावरो सूर सबे मतिनासी। गोपियों की बातों को सुनकर उद्धव मौन होकर बावले से हो गए, सबे मतिनासी, मानो उनकी सारी बुद्धि ही नष्ट हो गई। अथवा करके है, सोहत ओढ़े पितु पटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आत्पु परयो प्रभात। उपर्युक्त पद्यांश के शीर्षक का नाम दोस्तों यह क्या है, भक्ति। शीर्षक का नाम क्या है, भक्ति, और कवि हैं बिहारी लाल जी।
तो आप इसका उत्तर लिखेंगे, उपयुक्त पद्यांश के शीर्षक का नाम भक्ति और कवि का नाम बिहारी लाल है। पद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यहाँ देखिए है कि श्री कृष्ण अपने सांवले शरीर पर पीताम्बर ओढ़े बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। यह हो गया आपका रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर प्रस्तुत दोहे में कौन सा अलंकार है? तो देखिए मनो मानो जानो जन्हो ऐसा आता है, वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा। तो प्रस्तुत दोहे में उत्प्रेक्षा अलंकार है। तीसरा देखिए, दिए गए संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। दो अंक संदर्भ लिखने के लिए और तीन अंक हिंदी में अनुवाद के लिए। तो देख लेते हैं। पुनः ग्रामीणों अब्रवीतु इदानीम भवान पृच्छतु प्रहेलिकाम। देखिए, आप अगर पढ़े होंगे तो आपको यह संस्कृत गद्यांश याद आ गया होगा। मैं सीधे इसका बताता हूँ पाठ का नाम। यह दोस्तों प्रबुद्धो ग्रामीण नामक पाठ से है। पाठ चार में है प्रबुद्धो ग्रामीण। इसका संदर्भ हो गया तो ऐसे आप लिखेंगे, प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश प्रबुद्धो ग्रामीण नामक पाठ से अवतरित है। तो ये आपका संदर्भ हो गया। इसके बाद आप हिंदी अनुवाद करेंगे। क्या करेंगे देखिए, फिर ग्रामीण बोला, अब आप पहेली पूछिए। दंड देने से दुखी नागरिक बहुत देर तक सोचा, किंतु कोई पहेली याद नहीं आई। अतः अधिक लज्जित होकर कहा, अपने पहेली का उत्तर तुम ही कहो। तब वह ग्रामीण हंसते हुए अपने पहेली का स्पष्ट उत्तर पत्र दिया, क्योंकि यही तो बिना पैरों का दूर तक जाता है, अक्षरों से युक्त होकर भी पंडित नहीं होता। उसी समय उस ग्रामीण का गांव आ गया। वह हंसते हुए रेलगाड़ी से उतरकर अपने घर की ओर चल दिया। अथवा करके है दोस्तों, इयं नगरी विविध धर्मणाम संगमस्थली महात्मा बुद्ध तीर्थंकर पार्श्वनाथ शंकराचार्य कबीर गोस्वामी तुलसीदास अन्ये च बहवः महात्मानः अत्रागत्य स्वीयान् विचारान् प्रासारयन्। न केवलं दर्शने साहित्ये धर्मे अपि तु कला क्षेत्रे अपि इयं नगरी विविधानां कलानां शिल्पानां च कृते लोके विश्रुता। तो यह किस पाठ से है? वाराणसी। तो आप इसका संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश वाराणसी नामक पाठ से अवतरित है। इसके बाद इसका हिंदी अनुवाद क्या करेंगे कि यह नगर विभिन्न धर्मों की संगम स्थल है। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर गोस्वामी, तुलसीदास और अन्य बहुत से महात्मा यहाँ आकर अपने विचारों का प्रसार किए। न केवल दर्शन, साहित्य, धर्म बल्कि कला के क्षेत्र में भी यह नगर विभिन्न कला और शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है, संसार में प्रसिद्ध है। अब प्रश्न चार क्या है दोस्तों? प्रश्न चार, दिए गए संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद कीजिए। यहाँ पर संस्कृत पद्यांश है, इसका संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। ये भी पाँच अंक का है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या है। उत्तरम यत्र समुद्रस्य हिमाद्रस्य च दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती तत्र संतति है। यह वीरः वीरेण पूज्यते नामक पाठ से है। तो आप इसका संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत संस्कृत पद्यांश वीरः वीरेण पूज्यते नामक पाठ से अवतरित है। इसके बाद हिंदी अनुवाद करेंगे कि समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में जो देश है उसका नाम भारत है और सभी भारतीय इसके संतान हैं। अथवा करके है, मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न सोचति, कामम हित्वा अर्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत्। इसका संदर्भ कि प्रस्तुत संस्कृत पद्यांश जीवन सूत्राणी नामक पाठ से अवतरित है। इसके बाद हिंदी अनुवाद कि मनुष्य अभिमान को छोड़कर प्रिय हो जाता है, क्रोध को छोड़कर शोक नहीं करता है, कामना को छोड़कर धनवान हो जाता है और लोभ को छोड़कर सुखी हो जाता है। यह आपका हिंदी अनुवाद हो गया। अब प्रश्न पाँच क्या है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो देखिए यहाँ खंड काव्य है, हर जिले का अलग अलग अपना खंड काव्य होता है। आपके जिले में जो निर्धारित खंड काव्य है उसे आप पता लगा लीजिएगा और उस खंड काव्य का आप मात्र जो खंड काव्य के प्रमुख पात्र होंगे या खंड काव्य के नायक होंगे उनका आप चरित्र चित्रण तैयार कर लीजिएगा। यह पांचवा नंबर पाँच अंक का चरित्र चित्रण खंड काव्य के नायक का जरूर पूछा जाएगा। जैसे हमारे यहाँ का निर्धारित खंड काव्य है ज्योति जौहर, तो यहाँ पर हमने ज्योति जौहर खंड काव्य के नायक का चरित्र चित्रण कीजिए। ये वाला प्रश्न हर जिले में मिलेगा, हर खंड काव्य में मिलेगा, तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा, काम बन जाएगा। प्रश्न छठा देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय और उनकी एक रचना का नाम लिखिए। लेखक का जीवन परिचय देना है, साथ ही रचना का नाम लिखना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, रामधारी सिंह दिनकर, भगवत शरण उपाध्याय, किसी एक का याद करके लिख देना है, आपको याद ही होगा। ख में अब निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय और उनकी एक रचना लिखिए। यहाँ पर ये कवि हैं, इनमें से किसी एक का जीवन परिचय और एक रचना का नाम लिख देना है जिसका भी याद हो। सातवां प्रश्न क्या कहता है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। तो सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा काश्चिद दुख भाग भवेत्।
लिख दीजिए। इसके बाद आठवां क्या है, निम्नलिखित प्रश्नों में किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। पदेन बिना किम दूरम याति, बिना पैरों का दूर तक कौन जाता है? तो पत्रम। विद्या केन वर्धते, विद्या किससे बढ़ती है? विद्या अभ्यासेन वर्धते, अभ्यास से बढ़ती है। वाराणसी कुत्र स्थिता अस्ति? तो वाराणसी गंगा कूले स्थिता अस्ति, यानी वाराणसी गंगा के किनारे स्थित है। नवा में आपका पत्र लेखन आएगा। जिले में बढ़ते भ्रष्टाचार को लेकर जिलाधिकारी को पत्र लिखिए अथवा नगर की साफ सफाई हेतु नगर निगम को पत्र लिखना है। दसवां प्रश्न लास्ट है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, सात अंक का है। मेरा प्रिय खेल, बेरोजगारी की समस्या एवं समाधान, अनुशासन का महत्व, इनमें से किसी एक विषय पर आप अपनी भाषा शैली में निबंध लिख देंगे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।